Nilos Unisex Salon and Academy, opposite Badr Vidyalaya, Vaishali Nagar, Ajmer. International Watches Collection by Minutes to Style, Martindale Bridge, Ajmer. Astron Unisex Salon, Kacheri Road, Ajmer. Salon जो आपको देता है स्टाइल।
जय हिंद, मैं ललित खत्री और आप देख रहे हैं MTTV India. पूरे देश में इन दिनों एक ही चर्चा जोर शोर से हो रही है, नागरिकता संशोधन बिल। देश के पूर्वी राज्यों में इस बिल पर जमकर विरोध हो रहा है, लेकिन राजस्थान में खुशियां मनाई जा रही है। अलवर और जोधपुर में ऐसे कई हिंदू परिवार हैं जो पाकिस्तान से हिंदुस्तान आए थे, लेकिन इन्हें भारतीय नागरिकता नहीं मिली थी। लेकिन अब ये लोग भी खुश हैं क्योंकि इन्हें अब भारतीयता का दर्जा प्राप्त हो गया है। वहीं गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने बुधवार को संसद में जानकारी दी कि पिछले तीन सालों 2016 से 2018 के बीच 319 अफगानी और एक पाकिस्तानी प्रवासियों को नागरिकता दी गई है। सांसद किरोड़ीलाल मीणा के एक सवाल के जवाब में राय ने राज्यसभा में बताया कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान से आए हिंदू और सिख शरणार्थियों से संबंधित आंकड़ों को केंद्रीय रूप से बनाया नहीं रखा गया था। राय ने लिखित जवाब में कहा कि ऑनलाइन उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार पिछले तीन वर्षों के दौरान 319 अफगानी और एक पाकिस्तानी प्रवासियों को भारतीय नागरिकता प्रदान की गई है। वहीं 2019 में 40 अफगानी और 712 पाकिस्तानी प्रवासियों को 6 दिसंबर तक भारतीय नागरिकता दी गई है। राय ने संसद में कहा कि अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश से आने वाले सिख, हिंदू, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाई सहित अल्पसंख्यक समुदाय के प्रवासियों के नागरिकता डाटा को ऑनलाइन शामिल करने का प्रावधान 2018 में पेश किया गया था। उसके बाद के आंकड़ों के मुताबिक अफगानिस्तान और पाकिस्तान से 927 सिखों और हिंदुओं को भारतीय नागरिकता दी गई है। संसद में पास किए गए नागरिकता संशोधन विधेयक 2019 के अनुसार बिना दस्तावेज के भारत में रहने वाले पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान के हिंदुओं, सिखों, पारसियों, ईसाइयों, जैन और बौद्धों के लिए अवैध प्रवासियों की परिभाषा में अब संशोधन हो गया है। विधेयक के अनुसार इन समुदाय के लोगों को अब 11 साल की बजाय 6 साल में भारतीय नागरिकता दी जाएगी। इसमें कट ऑफ तारीख 31 दिसंबर 2024 रखी गई है। वहीं मोदी सरकार के मुताबिक मुस्लिम बाहुल्य तीन देशों के अल्पसंख्यक समुदाय उनके देश में उनके खिलाफ हो रहे उत्पीड़न से बचने के लिए भारत आ रहे हैं। कांग्रेस ने इस बिल का विरोध करते हुए कहा कि यह देश के संविधान और धर्मनिरपेक्ष लोकाचार के खिलाफ है, क्योंकि यह नागरिकता देने के लिए धर्म को आधार बना रहा है।